हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और सेफ होंगे। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to deal with the list functions. तो लिस्ट फंक्शंस बहुत सारे होते हैं। लिस्ट फंक्शन का मतलब क्या हो गया कि आपके पास excel में बहुत बड़ी लिस्ट है। अब इस लिस्ट को समझने के लिए आप इसको क्या किस किस तरह से इंटरप्रेट कर सकते हो, तो बहुत सारे फंक्शंस हैं इसमें। तो आज की इस वीडियो में जस्ट बेसिक फंक्शंस, लाइक एक हम कह सकते हैं कि जो लिस्ट फंक्शंस है उसका जस्ट स्टार्ट है, फर्स्ट स्टेप है, that is sorting and filtering in an Excel list. ठीक है, तो हम सबसे पहले हमारे पास कोई लिस्ट बनी हुई है। अब मैं देखो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपके पास कोई भी excel में लिस्ट है तो क्या होता है, excel को ये बात बताना बहुत ज़रूरी होता है कि क्या आपके लिस्ट का हेडर है नहीं है। हेडर मतलब क्या, सपोज मैंने यहाँ पे लिखा है एम्प्लॉय आईडी, तो एम्प्लॉय आईडी यहाँ से स्टार्ट होगा। तो एक्चुअल मेरा डेटा है that is being started from the row two, ठीक है, लास्ट नेम, तो लास्ट नेम क्या है, रो टू से स्टार्ट हो रहा है। तो ये जो है ऊपर वाली रो जो है इसे हम बोलते हैं कॉलम हेडर। ठीक है, अब ये कॉलम हेडर्स जो हमारे हैं बने हुए, इसको excel को कैसे समझ आता है कि आपका यही वाला हेडर है। इसको excel को समझने के लिए क्या होता है, आपको क्या करना है कि ये जो आपने ये डेटा जो लिखा है और ये जो डेटा है ऊपर में, इसका क्या होना चाहिए, कुछ ना कुछ इसमें फॉर्मेट अलग होना चाहिए। लाइक सपोज आपने क्या किया, इसका फॉन्ट बढ़ा दिया, ठीक है, या आपने कह दिया इसका कुछ जो है जो लैंग्वेज का स्टाइल है लिखने का उसका आपने चेंज कर दिया, या आप कह सकते हो हमने कलर फिल कर दिया। तो it should be different from these data. ठीक है, तो excel समझ जाएगा कि आपका ये जो है कॉलम हेडर ही है। ओके, पहली बात। दूसरी बात क्या है, कोई भी लिस्ट को अगर आप डील कर रहे हो तो मेक श्योर कि उसके बीच में कोई भी एम्प्टी रो नहीं होनी चाहिए। कोई भी एक रो, जैसे थर्टींथ रो है, थर्टींथ रो मैंने क्या किया, इसका डेटा को डिलीट कर दिया, ठीक है, ओके, डिलीट कर दिया मतलब this is the empty row, thirteenth row मेरी एम्प्टी रो है। अब क्या करोगे आप, जैसे मैं ऊपर क्लिक कर रहा हूं मान लो यहाँ पे, और मैंने किया कंट्रोल ए, कंट्रोल ए मतलब क्या होता है कि आपने डेटा को सेलेक्ट किया, तो excel को ये लग रहा है जो आपकी लिस्ट है वो सिर्फ और सिर्फ यहां तक है। तो क्या करेगा, मैंने कंट्रोल ए प्रेस किया, उसने ये इतना डेटा अपने आप ले लिया क्योंकि यहाँ पे ब्रेक पॉइंट मिल गया। तो excel जो है ये समझ रहा है this list is here only. तो आप अगर बड़ी लिस्ट पे काम कर रहे हो तो मेक श्योर कोई भी एम्प्टी रो नहीं होनी चाहिए। अब जैसे यहाँ मैं क्लिक करूँ और मैं यहाँ करूँ कंट्रोल ए, तो क्या होगा, नीचे वाली डेटा को वो एक लिस्ट मान लेगा और सिलेक्शन हो जाएगा। अब हम आते हैं अपने सॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग पे। सबसे पहले मैं बात करूंगा how to sort data in a big list. ठीक है, तो आपको सॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग का जो टूल है वो आपको मिलेगा कहाँ, डेटा टैब में। डेटा टैब में आप क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगा जो सॉर्ट एंड फिल्टर करके यहाँ पे ऑप्शन ये मिल जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे शॉर्ट की। तो ये तीन चीजें आपको जो दिख रही हैं ये काम आती हैं शॉर्टिंग के। ठीक है, अब ये जो है दिस, ये क्या है, ये आइकन जो है ये है A to Z, that is A to Z in ascending order. ठीक है, मतलब ए का सबसे ऊपर आएगा, जेड का सबसे बाद जाएगा। तो सपोज मैंने क्या किया, कोई भी कॉलम है, जिस कॉलम को आप, आपको शॉर्टिंग करनी है, सपोज मुझे ये देखना है कि जो लास्ट नेम है, लास्ट नेम को मैं ए टू जेड जो है अरेंज करना चाहता हूँ। ठीक है, तो मैंने लास्ट कॉलम में, लास्ट नेम के कॉलम में कहीं भी क्लिक कर दिया। सपोज मैंने यहाँ क्लिक कर दिया, अब मैंने ए टू जेड पे क्लिक कर दिया, तो ये क्या होगा, ये मेरा शॉर्ट हो गया ए टू जेड के ऑर्डर में, A then B then C, इस टाइप से होगा, ठीक है। ओके, अगेन आपको अगर फर्स्ट नेम शॉर्ट करना है तो क्या किया आपने, फर्स्ट नेम में आपने कर दिया ए टू जेड ये वाला, ठीक है, तो ए टू जेड हो। अगेन हम बात करते हैं कि सपोज, अ, क्या हुआ कि मुझे इतने से काम नहीं चल रहा है, मुझे क्या और शॉर्टिंग करनी है। सपोज मुझे ऐसा करना है कि मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे जो लास्ट नेम है इसको मैंने ए टू जेड कर दिया, ठीक है, अभी ए टू जेड आ गया। अब मैं चाह रहा हूँ कि ये ए टू जेड ही रहे, अब मैं इनमें ये लगा रहे शॉर्ट, अब मैं इसमें फर्स्ट नेम में भी क्या चेंज कर दूं। तो अगर मैं फर्स्ट नेम में शॉर्ट करूंगा तो ए टू जेड में यहाँ करूंगा तो आप देखोगे लास्ट नेम वाला जो है ये अलग हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, ठीक है। देखो हो गया, क्यों क्या किया इसने, शॉर्टिंग सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट नेम के बिहाफ पे करी और बाकी सब चीज़ों को इसने एडजस्ट कर दिया। मैं ये चाह रहा हूँ क्या होना चाहिए, it should be in series, मतलब यहाँ पे जो मैंने शॉर्टिंग लगाया वो लगा रहना चाहिए, अगेन उसके बाद में यहाँ पे लगे, या इन दोनों में लगने के बाद में अगेन थर्ड में यहाँ लगाऊं तो यहाँ पे लगे और ये दोनों मेरे डिस्टर्ब ना हो। अब हम बात करते हैं ये जो बड़ा आइकन दिख रहा है शॉर्ट का यहाँ पे, this is the custom sort, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे आपके पास ऑप्शंस हैं। तो आपने क्या, मैंने क्या किया, लास्ट नेम वाले कॉलम में इसको क्लिक किया, ठीक है, अगेन मैंने इसको क्लिक किया शॉर्ट पे। अब आप देखो क्या है, <clears throat> कैसे आपको शॉर्ट करना है। तो आपको देखो माई डेटा हैज हेडर्स, मैंने क्लिक किया हुआ यहाँ पे, तो इसने क्या किया, ये जो ऊपर वाला है इसको हेडर माना हुआ है, ठीक है। ओके, अगर मैं इसको क्लिक हटा दूंगा तो क्या होगा, फिर हेडर नहीं आएंगे। बस क्या करेगा, यहाँ आप देखोगे तो यहाँ पे कॉलम वाइज बता दे, column A column B column C, और जो ऊपर वाला जो है ये, इसको भी वो क्या करेगा, पार्ट ऑफ लिस्ट मानेगा, ठीक है। इसलिए मैंने कहा माई डेटा हैज हेडर्स, और मैंने क्या किया, कुछ अलग इसको किया हुआ है तो इसने खुद ही इसको हेडर मान लिया, ठीक है। अब देखो क्या है, <clears throat> इसको मैं लेबल को डिलीट करता हूँ, बिल्कुल कुछ भी मेरे पास शॉर्टिंग नहीं लगा हुआ है। अब मैं लगाऊंगा शॉर्टिंग के लेबल, ठीक है। ऐड लेबल मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप जाएंगे तो ऐड लेबल क्लिक करो। अब देखो क्या है, कॉलम शॉर्टिंग हम कर रहे हैं किसमें, कॉलम में कर रहे हैं। कॉलम में हम करेंगे तो अब शॉर्ट बाय, शॉर्ट बाय किस कॉलम में आपको करना है, तो मैंने कहा मुझे क्या करना है, लास्ट नेम वाला कॉलम जो है बी कॉलम है, इसमें मुझे लास्ट नेम वाले में करना है, तो मैंने लास्ट नेम में क्लिक कर दिया। Again sort on cell values, जो सेल में लिखा हुआ है उन वैल्यूज़ के हिसाब से मुझे शॉर्ट करना है, तो इसको मैं चेंज नहीं करूंगा। अगेन किस ऑर्डर में करना है, तो मैंने कहा ए टू जेड कर देता हूँ, ठीक है, ए टू जेड करना है, तो आपने ओके कर दिया, A to Z last name में हो गया। अगेन मैं ये चाहता हूँ कि क्या हो, अब मैं क्या करूँ, इसको ना छेड़ूँ, ये शॉर्ट रहे। अब मैं अगेन एक लेबल और ऐड करूं और मैं शॉर्ट बाय करूं किसके, किसके हिसाब से, फर्स्ट नेम के हिसाब से। Again it should be A to Z, ठीक है, ओके मैंने कर दिया। अब आपको लगा कुछ हुआ चेंज, देखो <clears throat> यहाँ पे चेंज किया हुआ है, देखो लास्ट नेम वाला शॉर्टिंग मेरा लगा हुआ था ए टू जेड, अब फर्स्ट नेम में भी मैंने लगाया ए टू जेड, लेकिन दिख तो नहीं रहा है। डी के बाद आई आ गया, आई के बाद फिर के आ गया, ठीक है, और ई यहाँ पे आ गया, तो अल्टीमेटली क्या यहाँ दिख रहा है कि नहीं लगा है, लेकिन ऐसा नहीं है, लगा है। देखो कैसे लगा है, इसमें क्या देखा है इसने, जो दो सेम है, ये लास्ट नेम वाले जो कॉमन लास्ट नेम है उनको इसने क्या कर दिया, उनका फर्स्ट नेम अल्फाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज कर दिया। जैसे आप देखोगे ए टू जेड इसने लगा दिया। जो सरनेम जो है बर्बिक, वर्बिक, वर्बिक, इनका सरनेम सेम है, तो इनको दो जो हैं इलेन और सैम, तो इसने क्या किया ए टू जेड में के हिसाब से इसको क्या कर दिया, शॉर्ट कर दिया। आप और देखो कूपर, कूपर देखो यहाँ पे तो लिंडा, लिंडा, ये दोनों ही सेम नाम होगा, ठीक है। हाँ ये देखो कॉर्बिक, कॉर्बिक, कॉर्बिक दो हैं और यहाँ पे जूडी रॉफ, तो क्या कर दिया उसने ए टू जेड के हिसाब से उनको शॉर्टिंग कर दी। तो क्या है, this is the series sorting, ठीक है, मतलब मोर देन वन शॉर्ट आप लगा रहे हो तो उसमें क्या होता है, जो सबसे ऊपर है, जैसे आप यहाँ पे जाओगे तो शॉर्टिंग में जो लेबल बाय सबसे ऊपर है, सबसे पहले इसकी शॉर्ट होगी, देन ये वाला है, इसमें लिखा भी है देन बाय फर्स्ट नेम, तो फर्स्ट नेम में क्या होगा कि उनके जो कॉमन है, ये लास्ट नेम जिसके कॉमन है उसकी ये शॉर्टिंग करेगा। नेक्स्ट, इसके बाद में मुझे अगर एक और फिल्टर लगाना है तो मैं फिल्टर लगा दूंगा। अब देखो यहाँ पे आपने क्लिक किया हुआ है तो क्या है, मैं यहाँ पे ऐड लेबल करूंगा तो इसके जस्ट नीचे आ जाएगा, ठीक है। मुझे चाहिए कहाँ पे, इसके नीचे, तो मैं यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद मैंने कर दिया ऐड लेबल। अब मैं लगा रहा हूँ कहाँ, डिपार्टमेंट में, department cell values A to Z, okay कर दिया, ठीक है, हो गया। अब देखो क्या है, जहाँ पे ये कॉमन है, ये कॉमन है, उसको क्या कर दिया इसने, like A to Z adjust कर दिया। अब देखो यहाँ पे आप देखोगे तो ए टू जेड एडजस्ट नहीं है इनका, क्यों, वो क्या करेगा, जिसका फर्स्ट नेम भी कॉमन है उसको फिर क्या करेगा, इधर में जाके वो एडजस्ट करेगा ए टू जेड में। जैसे हम देख लेते हैं, लास्ट नेम भी सेम है, फर्स्ट नेम भी सेम है, तो डिपार्टमेंट भी इनका सेम ही होगा, मतलब एक ही आदमी है, ठीक है। तो अगर खैर ऐसा होगा नहीं कभी कि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम भी सेम है, डिपार्टमेंट अलग है, अगर ऐसा होता है इनकेस तो फिर क्या करेगा, उन दोनों को जिसका ये दो, ये दो दोनों चीज़ें सेम है, उनको क्या करेगा वो जो है ए टू जेड एडजस्ट कर देगा, ठीक है। तो आई थिंक ये वाला जो हमने अभी लगाया लास्ट वाला, ये कोई ज़्यादा वर्क नहीं करेगा, ठीक है, ओके। अब हम शॉर्टिंग में एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखते हैं। ये मैंने एक अलग लिस्ट ओपन करी है, इसमें क्या है, मंथ वाइज है। अब सपोज आप शॉर्टिंग करना चाहते हो तो आपने कर दिया A to Z, A to Z तो ये अप्रैल, अगस्त, फरवरी, जनवरी, मंथ के नेम है। मंथ में कौन ऐसे पढ़ना चाहेगा, मंथ में तो क्या होता है अप्रैल, ठीक है, सॉरी मंथ में तो ये कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल इस टाइप से आए, ठीक है, या हम कह सकते हैं उल्टा आए, दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, ठीक है, इस टाइप से आए। ये तो कुछ लॉजिक नहीं हुआ। आप जेड टू ए करके देख लो, जेड टू ए करोगे तो आपको नवंबर सबसे ऊपर आ गया, मई, फिर उसके बाद मतलब ए टू जेड शॉर्टिंग में कोई मतलब नहीं रहेगा मंथ में। तो इसके लिए कुछ अलग है, क्या है देखिए, ये शॉर्ट में आप जाओ यहाँ पे, ठीक है, आपने ये लेबल जो है ऑलरेडी आ गया क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे एक शॉर्टिंग वाला लगाया हुआ था। हम इसको निकाल भी सकते हैं, क्लिक किया डिलीट लेबल, ठीक है, ओके, तो डिलीट हो गया वो, ठीक। अब क्या है, मान लो मैं मंथ वाले टैब में हूँ, मंथ वाले कॉलम में हूँ, मैं शॉर्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। देन अगेन आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं कैसा हूँ शॉर्ट बाय, शॉर्ट बाय आप देखो आपके पास क्या आ गया, जो भी ये कॉलम थे सारे के सारे यहाँ पे आ गए, ठीक है। लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि क्या हो कि मंथ वाइज ये अपने आप से आ जाए, ठीक है। तो फिर हम क्या करेंगे, इसमें एक काम ये करेंगे, हम जाएंगे <clears throat> जैसे मैंने मंथ को ही कर लिया, मंथ को मैं चूज़ कर रहा हूँ और ए टू जेड ना यूज़ करके मैं जाऊँगा कस्टम लिस्ट में। कस्टम लिस्ट में ये सारे आपके फॉर्मेट हैं फॉर द डेज, मंथ्स, ठीक है, ठीक है। तो आप देखो डेज का मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, इस टाइप से। और यह एक ऐसा हो कि आपने देखो, मान लो आप अगर डेज के नाम टाइप करोगे तो आप क्या इस टाइप से कर सकते हो टाइप, या आप इस टाइप से कर सकते हो टाइप। दो ही ऑप्शन दिए excel ने आपको। अगर ये वाला टूल यूज़ करना है तो आपको इन दो में ही टाइप करना पड़ेगा। ऐसे ही मंथ में दो दिए हैं, जैन फेब, ठीक है, इस टाइप से हैं, ठीक है। तो अब मेरे मंथ्स के फुल नेम लिखे हुए हैं, तो मैं कहूँगा कि मंथ का फुल नेम कहाँ पे ये है, ये इस टाइप से। तो मैं क्या किया, इसको क्लिक कर दिया ओके पे, ओके क्लिक हो गया, ठीक है। अब ये मेरा यहाँ पे आ गया, मैंने ओके कर दिया। अब देखो अब ये मंथ वाइज पूरा है, पूरा एडजस्ट हो गया। तो ये है सिर्फ उनके लिए जो मंथ्स हो गए, डेज हो गए या ईयर के हिसाब से है, तो आप उसको कर सकते हो, ठीक है। अगेन आपको जाना है तो यहाँ पे जाइए, इसको चेंज करना है आपको तो आप चेंज कर लो, ठीक है। जैसे आप जैसे यहाँ करोगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, आपको उल्टे में जाना है, उल्टा इसका दिखाना था, उल्टा करके ओके करके यहाँ पर आ जाओ तो क्या होगा, उल्टे से स्टार्ट होगा, नवंबर, अगस्त, जुलाई, जून, इस टाइप से, ठीक है। तो ये चीज़ें यूज़ होंगी कहाँ पे, जहाँ पे आपका जो है मंथ्स, डेज जो है दिया हुआ है तब, ठीक है। आई थिंक आप समझे होंगे। नेक्स्ट हमारा आता है कि filter tool, how to filter. Filter में क्या कि आपको सपोज एक ही चीज़ देखनी है, सारे के सारे मंथ्स आपको नहीं देखने, आपको सिर्फ जनवरी फरवरी की सेल देखनी है, ठीक है, ओके। तो आपको क्या फिल्टर करना है इसको, तो फिल्टर किस बिहाफ पे करेंगे, तो आप क्या कर सकते हो, फिल्टर लाइक मोस्टली आपके पास ये ऑप्शन रहता है कि आप क्या करो, सिर्फ और सिर्फ जो है जनवरी का देखना है तो आप क्लिक कर लो, ये है, ये है जनवरी, और बाकी जो आपके हट है अगर आपको कुछ नहीं आ रहा, बिल्कुल बेसिक हो, तो आप क्या करोगे, इसको डिलीट कर दोगे, हाइड कर दोगे, ठीक है, इस टाइप से रहोगे। लेकिन वो बहुत मतलब लाइक आप बिल्कुल ही बेसिक से स्टार्ट कर रहे हो excel में तभी कोई यूज़ करेगा, नहीं तो ऐसा नहीं करता होगा। तो फिल्टर में हम क्या करेंगे, देखो भाई दो रूल आपको याद रखने हैं कि ये जो कॉलम हेडर है इसको क्या करना है, कुछ ना कुछ अलग फॉन्ट, अलग कलर या अलग हम कह सकते हैं स्टाइल देनी है। सेकेंडली आपको इंश्योर करना है कि कोई भी एम्प्टी रो नहीं होनी चाहिए आपकी लिस्ट में। देन आप जो फिल्टर वाला आइकन है जो आपको डेटा टैब में ही मिलेगा उसको आप क्लिक करो। क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपको ये क्या हुआ, एक डाउनवर्ड आइकन जैसा बन के आ रहा है इसमें, इसमें सब में, ठीक है। तो आप जैसे इसको क्लिक करो, किसी को भी क्लिक करोगे आप, तो जो जो ऑप्शंस हैं, मतलब इस कॉलम में जो जो एंट्रियां हैं, इस कॉलम में जितनी भी एंट्री हैं जो अलग अलग एंट्री है, ठीक है, बहुत सारी, तो सारी की सारी यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने कर रखा है ऑलरेडी हो गया है, सेलेक्ट ऑल है, तो मैं क्या क्या चाह रहा हूँ कि सेलेक्ट ऑल मुझे नहीं करना है, मुझे क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ जनवरी की सेल देखनी है और फरवरी की देखनी है, ठीक है। तो मैंने कहा सॉरी अगस्त की देखनी है, तो जनवरी एंड अगस्त मैंने क्लिक कर दिया, ओके कर दिया। अब सिर्फ और सिर्फ क्या जनवरी एंड अगस्त दिख रहा है, लेकिन ये भी क्या है, दिस इज पहले जनवरी आ रहा है अगस्त आ रहा है, तो मैं क्या करना चाह रहा हूँ, इसको मैं क्या करूँगा, शॉर्ट करूँगा। शॉर्ट करना आपने सीख लिया है, तो कहाँ करेंगे हम शॉर्ट, मंथ में करेंगे, सेल वैल्यूज़ क्या लेंगे हम, कस्टम लिस्ट से लेके इसको हम करेंगे जैन फेब मार्च में, ओके कर दिया, ओके कर दिया। तो आप देखो जनवरी आ गया ऊपर, अगस्त आ गया नीचे, ठीक है। आई थिंक आप समझे होगे, ठीक। मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ और कंट्रोल जेड करता हूँ। ये अगर आपको हटाना है पूरा फिल्टर तो आप इसको क्लिक कर देंगे तो फिल्टर ये हट जाएगा। तो आई थिंक आप समझे होगे कि हाउ टू यूज़ फिल्टर, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे आपको कोई अगर बायर पर्टिकुलर नेम वाइज आपको डालना है तो आप सेलेक्ट ये करके जिसको आपको देखना है वो क्लिक करके आप ओके कर दो। अगेन आपको क्या यहाँ पे ये जो है सफल ऑर्डर में है तो आपको यहाँ क्लिक करके you can sort it according to the month name, है ना, sorry Jan Feb, okay, then इस टाइप से आपको यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो आई थिंक आप समझे होगे शॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग, ठीक है। अगर आपको ये सब हटाना है then you can clear all, ठीक है, आपका हट गया पूरा। अब ये भी हटाना है आपको तो आप इसको भी हटा सकते हो। एक्चुअली क्या होता है देखो, कोई भी आप, जैसे मैं आपको एक और ट्रिक बताता हूँ, ये आपकी लिस्ट है, ठीक है, इसको आप टेबल नहीं बोल सकते हो, ये लिस्ट है। अब इसको आपको अगर टेबल बनानी है तो आप यहाँ पे जाओगे होम में, स्टाइल में आप जाओगे फॉर्मेट एज टेबल, आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होंगे किस स्टाइल की चाहिए, मतलब कौन सा कलर आपको चाहिए, तो आप सिंपल रखेंगे इसको, ओके कर दिया। और आपने कहा कि कहाँ तक की है टेबल, ये अपने आप से कर लेगा चूज़, ठीक है, लास्ट तक अपने आप ही लेता है, नहीं लेता तो आप क्या करोगे, इसको ड्रैग करके जहाँ तक आपको रखनी है टेबल वहाँ तक करोगे। यहाँ पे क्लिक करना है my table has headers, of course मेरे टेबल में हेडर है, ओके कर दूंगा, देन ये इसमें भी आ गया, देखो यहाँ पे ये, ठीक है, शॉर्टिंग वाला ऑप्शन अपने आप बन के आ गया। तो इसको हम बोलेंगे this is the table now. ऐसा ऑप्शन जब आता है तो उसको बोल देंगे अब ये टेबल बन चुकी है और टेबल के डिज़ाइन के इसमें एन नंबर ऑफ ऑप्शंस आ चुके हैं। मैं आपको बेसिक में ये चीज़ें बता चुका हूँ, ठीक है। तो फिल्टर में भी है ये और बाकी आप टेबल बना के भी इसको शॉर्ट कर सकते हो। तो आई थिंक आप समझोगे बहुत बेसिक चीज़ है, बहुत सिंपल चीज़ है, लेकिन जिसको नहीं आती है तो शायद वो बड़े मैथ या हम कह सकते हैं लेंदी अप्रोच से इसको सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी मैं <clears throat> बाकी मैं लिस्ट के जितने फंक्शंस हैं, बहुत सारे फंक्शंस हैं, ठीक है, शॉर्टिंग, फिल्टरिंग, पिवट टेबल, उसके बाद पावर पिवट हो गया, ठीक है, और हम कह सकते हैं बहुत सारे फॉर्मेटिंग भी हैं इसमें, कंडीशनल फॉर्मेटिंग भी हैं, ठीक है, वो सब हम लोग बात करेंगे, छोटी छोटी वीडियो में बना के डालता रहूँगा। पहले मेरा ये प्लान था कि मैं तीन वीडियो बनाऊंगा एक्सेल की, एक बेसिक में, एक इंटरमीडिएट और ये एक हमारा एडवांस रहेगा। लेकिन अभी क्या है, बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाती है तो मुझे उसको अरेंज करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो आपको क्या करना है, जस्ट आप क्या करो कि वीडियो वाइज लाइक सीरियल वाइज आप देख सकते हो। अगर आपको पूरा का पूरा देखना है तो मैं क्या करूँगा, लाइक ऑर्डर वाइज इसको अपलोड करूँगा। तो this is the first video in the intermediate Excel. इसके पहले मैं एक वीडियो डाल चुका हूँ पिवट टेबल की, which is also for the list functions, ठीक है। लेकिन उसका जब वो उसका नंबर आएगा बीच में तो मैं आपको बता दूंगा, या मैं छोटा सा एक वीडियो बना के डाल दूंगा और उसमें आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि पिवट टेबल में मैंने क्या किया, सेपरेट वीडियो एक बनाई हुई है, which is very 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 important. Pivot table आपका घंटों का काम जस्ट सेकंड्स में कर सकती है, ठीक है, very very important. Then again ये जब इंटरमीडिएट एक्सेल स्टार्ट हो, ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद में we will head to the advance Excel. तो उस टाइम पे जब मैं एडवांस स्टार्ट करूंगा तो मैं आपको बता दूंगा ये एडवांस सीरीज चल रही है, और पर्टिकुलरली छोटी-छोटी वीडियो बनाएंगे और हम उसमें पूरा पूरा का पूरा एक्सेल कवर करेंगे। तो आई थिंक आज यहीं रोकते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye.